आज मैं आप लोगों के लिए बेहद ही स्वादिष्ट पेड़े की रेसिपी लेके आई हूँ। इसे बनाने के लिए ना हमें दूध की ज़रूरत होगी, ना ही मावा की और ना ही पनीर की और ना ही किसी मिल्क पाउडर की। और ये बेहद ही टेस्टी हमारा peda बन कर के तैयार होगा फ्रेंड्स। तो वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। सबसे पहले मैंने एक पैन ले लिया है और इसमें मैं एक कप चीनी ले रही हूँ। फ्रेंड्स, आप पहले ही कोई कटोरी या कप सेट कर लीजिएगा, उसी से सारा मेज़रमेंट करिएगा। आप चीनी थोड़ी कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने टेस्ट के हिसाब से, वैसे मेरी चीनी परफेक्ट हुई थी। और सेम उसी कप से एक कप हम लोग पानी इसमें डाल देंगे और इसको अच्छी तरह चलाते हुए हम लोगों को चीनी को पानी में मेल्ट करना है। फ्रेंड्स, हमें कोई चाशनी बना के नहीं तैयार करनी है, बस इतना हम लोगों को पकाना है कि हमारी चीनी एकदम गाढ़ी गाढ़ी जैसे तेल होता है वैसी चिपचिपी सी हो जाए। और इसको मीडियम आंच पे मैं लगातार चलाते हुए इसकी चाशनी बना करके तैयार करनी हूँ। अब इसमें मैं आधा चम्मच हरी इलायची का पाउडर डाल दे रही हूँ, जिससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। आप चाहें तो केवड़ा एसेंस या रोज़ एसेंस भी डाल सकते हैं। और इस तरह से इसको भी मैंने पका लिया। अब देखिए हमारी चाशनी एकदम चिपचिपी सी बन करके तैयार हुई है। बस इतना ही हम लोगों को पकाना है। अब सेम उसी कप से फ्रेंड्स मैं एक कप डेसिकेटेड कोकोनट यानी नारियल का बूरा ले रही हूँ, उसको डाल देंगे। आप चाहें तो नारियल का बूरा घर पे भी बना सकते हैं, सूखा नारियल लेके मिक्सी में डाल के बारीक उसको पीस करके तैयार कर सकते हैं। और इस तरह से कंटिन्यू चलाते हुए हम लोग इसको पका लेंगे। देखेंगे थोड़ी देर में ही नारियल सारी चाशनी को एब्जॉर्ब कर लेगा। और इस तरह से चलाते हुए हम लोग दो मिनट तक इसको पकाएंगे। और पकाने के बाद फ्रेंड्स इसको हम लोग गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे। और ऑफ करने के बाद भी एक मिनट तक इसको चलाते रहेंगे, क्योंकि कढ़ाई गर्म है इसलिए चलाते हुए हम लोग इसको अब साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए। अब एक पैन में और ले रही हूँ और उसी पैन में एक कप मैं मूंगफली का दाना ले रही हूँ, उसको भी हम लोग भून लेंगे ताकि अच्छी तरह से रोस्ट हो जाए और इसका छिलका उतर जाए। और इस तरह से एक से डेढ़ मिनट तक भुनेंगे हम लोग। और ये देखिए बड़ी आसानी से इसका छिलका निकल जा रहा है। अब इसको किसी प्लेट में रख देंगे ठंडा होने के लिए। और ठंडा होने के बाद फ्रेंड्स इसके सारे छिलके हम लोग निकाल लेंगे। फ्रेंड्स आप चाहें तो भुनी मूंगफली भी मार्केट में जो मिलती है उसका भी यूज कर सकते हैं, लेकिन बिना नमक वाली मूंगफली का यूज करिएगा। तो ये छिलके हमारे उतर चुके हैं। अब कोई ग्राइंडिंग जार लेंगे और उसमें इसको डाल के एकदम बारीक पाउडर हम लोग बना करके इसका तैयार कर लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स ये हमारा पाउडर बन करके तैयार हो चुका है फ्रेंड्स। अब जो हमने नारियल पका के रखा था उसी में ये सारा मूंगफली का पाउडर डाल देंगे फ्रेंड्स और इसको अच्छी तरह से हम लोग मिला लेंगे। अब हम लोगों को गैस का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है, इसी में हम लोग अच्छी तरह से चलाते हुए हम लोग इसको मिलाएंगे फ्रेंड्स।
फ्रेंड्स, मेरी वीडियो आप लोगों को थोड़ी सी भी अच्छी लगती हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और हाँ फ्रेंड्स, आप लोग कहाँ से देख रहे हैं ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और इस तरह से ये देखिए चलाते हुए मैंने अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया है ताकि हमारे पेड़े बहुत आसानी से बन पाएँ। अब इसको फ्रेंड्स हम लोग किसी दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और ये मिठाई बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होती है फ्रेंड्स। आप इसको चाहें जितने दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं। आप इसको चाहें तो भगवान का भोग लगाने के लिए भी बना के रख सकते हैं। और इस तरह से देखिए फ्रेंड्स, इसको अच्छी तरह से मैंने मैश कर लिया है। अब हाथों में थोड़ा सा घी लगाएंगे और घी लगाने के बाद इस तरह से हम लोग इसके पेड़े बना करके तैयार करेंगे। हाथों में थोड़ा इसका भाग लेंगे और इस तरह से हम लोग पेड़े बना करके इसके तैयार कर देंगे। आप चाहें तो इसका लड्डू भी बना करके तैयार कर सकते हैं। मैं दूसरा भी बता रही हूँ आप लोगों को। इस तरह से लड्डू की तरह पहले बनाएंगे, फिर दोनों हाथों से इस तरह रख के और इसका पेड़े का शेप दे देंगे। और इसी तरह फ्रेंड सारे मिक्सचर का हम लोग peda बना करके तैयार कर लेंगे। और ये बेहद ही टेस्टी और स्वादिष्ट हमारा peda बन करके तैयार हो गया है। अब इसको थोड़ा सा मैं चांदी वर्क से गार्निश कर दे रही हूँ, जिससे ये देखने में और भी ज़्यादा अच्छा लगे और खाने में तो टेस्टी है ही है फ्रेंड्स। एक बार ज़रूर इसको बनाइएगा। और ये मैंने गुलाब की पंखुड़ियों से इसको गार्निश कर दिया। अब ये मैं तोड़ के दिखा रही हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए एकदम दानेदार हमारा peda बन करके तैयार हुआ है, बिना दूध के, बिना खोए के और बिना मिल्क पाउडर के हमारा बेहद ही टेस्टी और स्वादिष्ट peda बन करके तैयार हुआ है। आप इसको बना के लंबे टाइम तक स्टोर करके रख सकते हैं फ्रेंड्स। और मेरी वीडियो आप लोगों को थोड़ी सी भी यूज़फुल लगती हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करिएगा फ्रेंड्स। और हाँ, आप मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं एक बार ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं इसी तरह की मज़ेदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.